Hello everyone, welcome back to my channel. Today we will study chapter The Yellow Butterfly from class 3rd Marigold book. तो शुरू करते हैं अपना chapter. A yellow butterfly flew around in Sonu's garden. Sonu saw the butterfly. He ran to catch it. एक पीले रंग की तितली सोनू के गार्डन में उड़ रही थी। सोनू ने देखा कि तितली उड़ रही है तो वो भाग के उसको पकड़ने के लिए पहुंचा। The butterfly flew to the rose bed. It sat on a red rose. तो फिर क्या हुआ, बटरफ्लाई उड़ के जहाँ बहुत सारे रोज़ लगे थे वहाँ पहुँच गई और वहाँ जाके एक लाल कलर के गुलाब पर बैठ गई। Now I can catch it said Sonu. फिर सोनू ने बोला अब मैं इसको पकड़ सकता हूँ। He walked slowly and silently to catch the butterfly. फिर वो धीरे से धीरे धीरे बिल्कुल चुपचाप उस बटरफ्लाई को पकड़ने के लिए गया। He came closer closer and still closer, but then off flew the butterfly. फिर वो धीरे धीरे उसके पास आता गया, बटरफ्लाई के पास आता गया, लेकिन जैसे ही वो और पास पहुंचा तो फिर क्या होता है, बटरफ्लाई फिर उड़ जाती है। Where did the butterfly go? Near the garden was a pond. In the pond was a white lotus. तो सोनू बोलता है कि कहाँ उड़ गई बटरफ्लाई, कहाँ चली गई? तो फिर देखता है कि गार्डन के पास एक तालाब है, पॉन्ड है, वहाँ एक वाइट कलर का लोटस का फूल है। Around it grew round leaves, they floated in the water. और जहाँ वाइट कलर का लोटस है उसी के चारों तरफ पत्तियाँ भी उस पानी में तैर रही थीं। राउंडेड जो पत्तियाँ हैं, गोल गोल पत्तियाँ हैं, वो वहाँ पे तैर रही थीं। The butterfly sailed on a floating leaf. तो जो तितली है वो जो पत्तियाँ तैर रही थी उसके ऊपर जाके बैठ गई। Sonu went splash into the water and off flew the butterfly. फिर सोनू ने क्या किया, वो भी उस तालाब के अंदर चला गया और जैसे ही वो अंदर गया बटरफ्लाई फिर उड़ गई। Where was it? Sonu looked up and he looked down. फिर सोनू बोलता कहाँ चली गई? फिर वो ऊपर देखता है, नीचे देखता है। Near the wall was a peach tree. It had a pink flowers. The butterfly sat on a pretty flower. फिर देखता है कि दीवार के पास एक पीच ट्री है, यानी आड़ू का आड़ू का पेड़ है। वहाँ पे पिंक कलर के फ्लावर्स यानी गुलाबी कलर के फूल लगे हुए हैं और उन गुलाबी कलर के फूलों पे जाके तितली बैठ गई है। I can catch you shouted Sonu. तो सोनू सोनू ने चिल्ला के बोला कि मैं तुमको पकड़ सकता हूँ। He climbed up the tree, up up he climbed, but back it flew down from the tree. फिर सोनू ने क्या किया, पेड़ पे चढ़ा और चढ़ा और ऊपर चढ़ा, लेकिन जैसे ही वो ऊपर चढ़ा तितली फिर वहाँ से उड़ के नीचे आ गई।
Sonu jumped down too. He chased the butterfly from the rose to the lotus and up the peach tree, but he could not catch the butterfly. लेकिन जैसे ही वो तितली उड़ के नीचे आई तो सोनू ने भी वहाँ से जंप लगा के नीचे आ गया। और वो सोनू कब से पीछा कर रहा था बटरफ्लाई का, पहले गुलाब के पास, फिर गुलाब से लेके लोटस के फूल तक, फिर पीच ट्री तक, लेकिन वो फिर भी बटरफ्लाई को नहीं पकड़ सका। Sonu could not see it at all. He looked everywhere. At last he saw the butterfly. Sonu ने इधर उधर देखा, चारों तरफ देखा, उसको पहले बटरफ्लाई नहीं दिखी, फिर आखिर में उसने बटरफ्लाई उसको दिख गई। There was a big spider's web in the peach tree. Peach tree में एक बड़ा सा मकड़ी का जाल लगा था। The butterfly was caught in the spider's web. तो क्या हुआ, जो तितली है वो उस स्पाइडर के जाल में, मतलब जो मकड़ी का जाल था उसमें फंस गई। It looked and as tried to escape. He fluttered its wings, it twisted and turned, but it could not escape. The spider's web held it tight. तितली को देख के ऐसा लग रहा था कि वो वहाँ से निकलना चाह रही थी, बच के निकलना चाह रही थी, लेकिन वो नहीं निकल पाई। वो कहीं अपने पंख फड़फड़ा रही थी, कहीं अपनी बॉडी को ऐसे ऐसे घुमा रही थी, कहीं पंख ऐसे कर रही थी, लेकिन वो वहाँ से नहीं निकल पाई क्योंकि जो मकड़ी का जाला था उसने बटरफ्लाई को बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था। Poor butterfly, in the middle of the web was a big spider. It looked hungry. It wanted to catch the butterfly. तो सोनू उस बटरफ्लाई को देख के बोलता है बेचारी तितली, और वहीं देखता है कि जो स्पाइडर था, जो जाल था, मकड़ी का जाल, बीच में वो मकड़ी बैठी थी, काली मकड़ी, और बहुत बड़ी भी थी और वो बहुत भूखी भी लग रही थी और वो चाहती थी कि वो उस बटरफ्लाई को पकड़ ले। Closer and closer crawled the black spider. तो वो काला काली कलर की जो मकड़ी थी वो धीरे धीरे बटरफ्लाई के पास आ रही थी उसको पकड़ने के लिए। Before the hungry spider could grab it, Sonu ran and he caught the butterfly. उस जो स्पाइडर था, जो मकड़ी थी, वो बटरफ्लाई तक पहुँचे उससे पहले सोनू दौड़ के गया और उसने उस तितली को पकड़ लिया। It was so pretty, it had brown spots on its yellow wings. Sonu loved the little butterfly. वो बहुत सुंदर थी। उसके जो ब्राउन कत्थई कलर के स्पॉट्स थे, उसके जो येलो कलर के पंख थे, पीले रंग के उसके जो पंख थे, उसमें हल गोल गोल से ब्राउन कलर के स्पॉट्स थे और वो छोटी सी बटरफ्लाई बहुत ही अच्छी लग रही थी। But it looked sad in Sonu's hand. Sonu wanted it to be happy.
लेकिन जैसे ही सोनू ने उस बटरफ्लाई को पकड़ा तो वो बहुत सैड दिख रही थी उसके हाथों में। और सोनू चाहता था, सोनू नहीं चाहता था कि वो दुखी हो, वो चाहता था कि वो हैप्पी हो जाए, खुश हो जाए। Go said Sonu, fly away. तो सोनू ने क्या किया, उसको छोड़ दिया और बोला उड़ जाओ। He let the butterfly go. It sat on the red rose, it flew to the peach tree and then sailed on a lotus leaf. It flew merrily from flower to flower. फिर फिर उसने बटरफ्लाई को छोड़ दिया तो फिर वो उड़ के कहीं रेड रोज़ पे बैठ जाती, फिर कहीं उड़ के पीच ट्री पे चली जाए, या फिर उस लोटस जो वाइट कलर का लोटस उसकी पत्तियों पे बैठ जाए। वो बहुत ही फ्रीली होके फूलों, फूल से लेके फूल तक उड़ रही थी। Sonu watched it and fly and fly. Sonu उसको बस देख रहा था कि कैसे वो उड़ रही है, उड़ती जा रही है। The butterfly all around Sonu's garden, happy and free once again. तो जो तितली है वो पूरे गार्डन में फ्रीली होके घूम रही थी एक बार फिर से। तो अब इसमें हमने न्यू वर्ड्स क्या-क्या देखे हैं। स्केप, स्केप का मतलब होता है बच के निकल जाना। पॉन्ड, पॉन्ड का मतलब है तालाब। पीच, पीच एक, अ, पेड़ होता है, आड़ू, आड़ू का पेड़। क्लाइंब का मतलब होता है चढ़ना, ऊपर की तरफ चढ़ना। कैच का मतलब होता है पकड़ना। मिडिल का मतलब होता है बीच में। हंग्री का मतलब होता है भूख। फ्लोट का मतलब होता है तैरना। साउट का मतलब होता है चिल्लाना। चेज मीन्स पीछा करना। फ्लटर यानी फड़फड़ाना। ट्विस्ट का मतलब मुड़ना। तो ये थी हमारे न्यू वर्ड्स। तो ये थी हमारी स्टोरी। आई होप आपको स्टोरी अच्छे से समझ आई हो। इसके क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज मैं नेक्स्ट video में अपलोड करूँगी। अगर अच्छी लगी है video, हेल्पफुल है तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा share करें। Thank you for watching.